और ग्यानवापी केस में आज सुप्रीम कोट में एहम सुनवाई कल एक दिन के लिए टाल दी गई थी मामले की सुनवाई लोवर कोट में चल रही सुनवाई के खलाफ दी गई है सुप्रीम कोट मेहर जी सुप्रीम कोट ने फिलहाल वाराणसी कोट को आदेश देने से रोक दिया है वाराणसी किस सिवल अदालत में भी अभी सुनवाई पर रोक है वाराणसी ग्यानवापी विवाद को लेकर दायर याजका पर सुप्रीम कोट आज तो पहर तीन बजे सुनवाई करेगा कल वाधी पक्ष ने जवाब दाखिल करने के लिए कोट से समय मांगा था मामले की सुनवाई के दौरान कोट ने कहा था कि अगली सुनवाई के दौरान प्रतिवाधी पक्ष, वाधी पक्ष, यूपी सरकार और वाराणसी कोट में याजका देने वाले वाधी भी अपना पक्ष रख सकते हैं पिछली सुनवाई में मुस्लिम पक्ष के वकील ने 1991 के प्लेसिस और वर्क्षिप एक्ट का हवाला देते हुए मांग की थी कि वाराणसी कोट में चल रही सुनवाई पर तुरंत रोक लगाते हुए पुरानी यथा स्थिती को बरकरार रखा जाए कज सुप्रीम कोट में मामले की सुनवाई वरिष्ट वकील हरिश अंकर जैन की तवियत खराब होने के चलते टाल दे गए थी कोट की तरफ से सुनवाई के लिए आज तीन बजे का समय मुकररर किया गया था शीर्ष अदालत ने वाराणसी कोट में जारी सुनवाई पर भी रोक लगा दे थे कोट की तरफ से निर्देश दिया गया था कि निश्री अदालत फिलहाल कोई आदेश जारी ना करे देश की सबसे बड़ी अधालत में जिस वक्त इस मामले पर वारांडसी कोट पर रोक लगाए तब वहाँ सुनवाई जारी ही थी वारांडसी कोट में तब ग्यानवापी मस्जिस से जुड़े सर्वे रिपोर्ट पेश की जा रही थी ग्यानवापी विवाद पर इलहाबाद हाई कोट में सुनवाई चल गई अब 6 जुलाई को सुबह 10 बजे से ये सुनवाई होगी केस चले गा या फिर नहीं इस पर हाई कोट में सुनवाई होनी है 31 साल पहले 1991 में दाखिल अरजी पर सुनवाई है एस आई से खुदाई करवाकर सर्वेक्शन कराने की मांग की गई है और केस चले गा या नहीं इस पर हाई कोट अब फिर सुनवाई करेगा 31 साल पहले 1991 में दाखिल अरजी पर ये सुनवाई होनी है और 6 जुलाई को सुबह 10 बजे से इस पर सुनवाई होगी परवाह देशकी सोमवार से शुक्रवार राद 10 बजे TV9 भारत वर्षपर